नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel importantmcq by sandeep में। दोस्तों यूपीटेट की maths की तैयारी के क्रम में हमने कई चैप्टर पढ़ लिए हैं। आज मापन का आखिरी भाग ताप हम पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले समझ लेते हैं ताप का एसआई मात्रक क्या होता है, केल्विन होता है। याद रखिए, कहीं आप डिग्री सेल्सियस ना लगा दें, इसलिए दोस्तों ताप का एसआई मात्रक होता है केल्विन, ठीक है। लेकिन इसके और भी मात्रक होते हैं, फ़ारेनहाइट, डिग्री सेल्सियस और केल्विन, ये तीन तो होते ही होते हैं। और दोस्तों सबसे बड़ी बात देख लेते हैं, जो स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान क्या होता है, सैंतीस डिग्री सेल्सियस या 98.6 फ़ारेनहाइट, ठीक है दोस्तों। तो ये है स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान। अब दोस्तों देखिए, ताप की इकाइयों को आपस में बदलते कैसे हैं, वो फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। अगर हम फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में बदलना चाहते हैं तो फॉर्मूला आपको लगेगा डिग्री सेल्सियस बराबर पाँच बटे नौ ब्रैकेट में फ़ारेनहाइट माइनस बत्तीस, ठीक है। ये है फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में बदलने का फॉर्मूला। अब सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलने का फॉर्मूला है एफ बराबर nine C but plus one sixty upon five, ठीक है, ये है। और केल्विन को डिग्री सेल्सियस में बदलने का फॉर्मूला है सेल्सियस बराबर केल्विन माइनस टू सेवेंटी थ्री। दोस्तों ये है तीन फार्मूले आपको अच्छे से याद होने चाहिए, ठीक है। इसी को यूज़ किया जाता है ताप से संबंधित सवालों में। चलिए सब कुछ सवाल करके देख लेते हैं, क्लियर हो जाएगा। देखिए पहला सवाल क्या है, पहला सवाल है सोमवार का तापमान अट्ठावन डिग्री सेल्सियस तथा मंगलवार का 305 के मतलब केल्विन है, तो दोनों दिन का औसत तापमान केल्विन में ज्ञात करना है। सबसे पहले केल्विन में ज्ञात करना है, तो इसके लिए हमें जो डिग्री सेल्सियस में दिया है इसको आप केल्विन में बदल लीजिए। अगर हम ये जानते ही हैं कि एक डिग्री सेल्सियस बराबर होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन, तो अट्ठावन डिग्री सेल्सियस बराबर होगा दो सौ तिहत्तर प्लस अट्ठावन, तो ये आपका आ जाएगा तीन सौ इकतीस, आठ तीन ग्यारह, सात पाँच बारह, एक तेरह और एक तीन सौ इकतीस केल्विन। तो दोनों दिन का टोटल पहले देख लेते हैं, दोनों दिन का एक पहले दिन का तो 331 केल्विन, दूसरे दिन का 305, दोनों को लेते हैं जोड़, पाँच एक छः, तीन और छः, ठीक है, ये है दोनों दिन का। लेकिन हमें बताना क्या है, औसत तापमान। औसत तापमान तो दो से भाग दे देते हैं, दो तीन छः और अट्ठारह, तीन सौ अठारह केल्विन आपका उत्तर है इसका जो औसत तापमान है, ठीक है, ये आप समझ गए। चलिए अगला प्रश्न देखिए, 104 डिग्री फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस में बदलना है, तो इसके लिए दोस्तों फार्मूला वही लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो सेल्सियस है, इसका फार्मूला लगाया पाँच बटे नौ, ब्रैकेट में फॉरेनहाइट कितना दे रखा है, एक सौ चार माइनस बत्तीस, ये फार्मूला है। फॉरेनहाइट की जगह 104 रख दे क्योंकि 104 फॉरेनहाइट है। अब इसको सॉल्व करके देख लेते हैं, पाँच बटे नौ, एक सौ चार में बत्तीस अगर हम घटाएंगे तो ये आपका आएगा बहत्तर। अब नौ अट्ठे बहत्तर, आठ पंचे चालीस, ठीक है, तो ये आपका उत्तर आ गया चालीस डिग्री सेल्सियस। है कितना आसान, सिर्फ फार्मूला अप्लाई करना है और आपका उत्तर आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल देखते हैं। प्रश्न संख्या तीन की तरफ, चार सौ सड़सठ डिग्री, चार सौ सड़सठ केल्विन को डिग्री सेल्सियस में बदलना है, ठीक है, फार्मूला लगा दीजिए, सी बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर वाला। देखिए अभी हमने ये फार्मूला पढ़ा था, ये देखिए सी बराबर के माइनस दो सौ तिहत्तर, इसका फार्मूला लगा दीजिए। तो के कितना दे रखा है, चार सौ सड़सठ, और घटा दीजिए चार सौ सड़सठ माइनस दो सौ तिहत्तर, तो सात में तीन गया चार और छः तो जाएगा नहीं, तो एक हासिल लिया सोलह, सोलह में सात गया नौ और तीन में दो गया एक, तो ये क्या बन गया एक सौ चौरानवे डिग्री सेल्सियस, ये आपका आ गया उत्तर। और अगला देखिए पचपन डिग्री सेल्सियस को फॉरेनहाइट में बदलना है, तो इसका फॉर्मूला आपको लगाना पड़ेगा, फॉरेनहाइट में बदलना है तो ये देखिए डिग्री सेल्सियस को फॉरेनहाइट में हमने बदला था, तो ये फार्मूला आपको लगाना पड़ेगा। देखिए फॉरेनहाइट में बदलना है तो फॉरेनहाइट वाला फार्मूला लगाइए, एफ और nine C plus one sixty upon five, तो सी कितना दे रखा है पचपन plus one sixty upon five, तो पचपन को गुणा कर दीजिए, नौ पंचे पैंतालीस, नौ पंचे पैंतालीस और चार उनचास प्लस एक सौ साठ बटे पाँच, चार सौ पंचानवे और एक सौ साठ को अगर हम जोड़ दें तो ये कितना आएगा करीबन पाँच नौ छः पंद्रह और चार एक पाँच एक छः, छः सौ पचपन बटे पाँच। अब इसको डिवाइड कर दीजिए तेरह और एक, ये आपका आ गया एक सौ इकतीस फॉरेनहाइट। इसका सही उत्तर है एक सौ इकतीस फॉरेनहाइट, ठीक है। ये मैंने चार सवाल करके दिखा दिए। पांचवा सवाल देखिए, तीन सौ अट्ठाईस केल्विन को डिग्री सेल्सियस में बदलना है। दोस्तों ये आपके लिए होमवर्क है, अगर आपने वीडियो को अच्छे से देखा है तो आप इसका जवाब जरूर दे पाएंगे। आप इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, और अगर आपको नहीं आ रहा तो प्लीज़ मुझे बता दीजिए, मैं इसका उत्तर आपको अलग से बता दूंगा, ठीक है। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी कीजिए, और अगर कोई कमी नज़र आती है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइए ताकि मैं अपनी कमियां सुधार सकूं, ठीक है। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और घंटी का निशान जरूर दबाइएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।